नमस्कार दोस्तूं दीवी हेल्थ में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आखिर क्यों जानलेवा हो सकती है डाइबटीज तो बता देगी डाइबटीज एक ऐसा रोख है जिसे एक बार हो जाए वे पूरी जिंदगी परिशान रहता है अगर समय रह सकती है और वर्तमान में बड़े ही नहीं बल्कि इस रोख से बच्चे भी परिशान है दोस्तों एक शोर्त करता के अनुसार कि खतरनाग रोख शरीर को धीरे धीरे खोकला करता है और ब्लड शुगर बढ़ाने से यह बिमारी होती है इस दोरान इंसूलिन सही तरीके से काम नहीं करता यदि इसको नजर अंदास किया जाए तो शरी के दूसरे अंग निश्करिये हो सकते हैं वैसे तो टाइप वन डाइबटीज के लक्षन काफी कम उमर में दिखना शुरू हो जाते हैं वहीं टाइप टू डाइबटीज 25 वर्ष की आयू में परिवार के किसी सदस नर्स और ब्लड सर्कूलेशन खराब होने से पैरों में अलसर जैसी समस्था हो सकती हैं बता देगी पैर के अलसर से बचने के लिए डाइबटीज के रोग्यों को अपने पैरों को साफ और सूखा रखना चाहिए अरायम दायक और हलके मोजे पहने और पैरों में किसी भी तरह के घाव होने पर अपने डॉक्टर को स्ट्यूरं संपर्ट करें दूसरा नसों को डामेज होना अगर आपको टाइब 2 डाइबटीज है तो नियूरोपेथी का खत्रा और अधिक बढ़ जाता है और नसे डामेज होने लगती है ताथी इसके लक्षन पैरों का सुन होन जुनजनी होना जलन दर्ग आँखों में परेशानी और कमजोरी है तीसरा किट्नी में समस्याय पैदा होना ब्लट शुगर के स्टर के बढ़ने का सीधा अर्शच किट्नियों पर पड़ता है तो ये किट्नी के फिल्टर करने की शमता को प्रभावित भी करता है इस वज़ को दुनला दिखाई देने लगता है डाइबटीस आपकी आँकों की छोटी ब्लट वेशल्स हानी पहुचाने लगता है इसे ग्लुकोमा मोत्यबींद और डाइबटीस रेटिनोपैथी का खत्रा बढ़ जाता है इसमें एक समस्या के बाद आखें बहुत कमजोर हो जाती है पाचपा है हाइब ब्लट पेशर दोस्तो जदी आपने डाइबटीस को कंट्रोल नहीं किया तो ऐसे में हाइब ब्लट पेशर और दिल की बिमारी का खत्रा और अधिक बढ़ जाता है अगर आप टाइब टू डाइबटीस से पीरित हैं तो लो सोडियम डाइट ले और नि दूरों में इंप्रेक्शन का खत्रा भी बढ़ जाता है इसके लिए जरूरी है कि आप औरल हाइजेनिक का पूरा ध्यान रखे तो दोस्तों आप इस वीडियो से यह तो समझी चुके हैं कि डाइबटीस की बिमारी कितनी जानलेवा हो सकती है और इससे आपको अन्य बिमा झालेवार